नमश्कार, नमश्कार, माननिय प्रधान मंत्री शिनरेंद्र मोदी जी, मैं सुनेना त्रिपाथी पिष्णमूर्थी वॉल स्कूल कटक ओडिसा से हूँ, मेरा प्रश्न यह है कि कक्षिया में विद्यार्थियों को रूची पुन पढ़ाई के लिए कैसे आकरशित करें, साथी कक्षिया में अनुसाशन के साथ पढ़ाई को रोचे कैसे बनाए धन्यबाद। देखिये, आजकर अनुभव आता है कि टीचर अपने में खोई रहते हैं। अब यह तो मेरे आज़ा वाक के बोला अपने पकड़ लिया। वो एक निश्चीत से लेबस्त, बीस मिनिट, तीस मिनिट बोलना है, आपना कड़कड़ बोल देते हैं। और फिर इसमें कोई हिलेगा इधर उधर तो देखा होगा आपने। मेरे अपने बच्पन के अनुभव के बात बता तो आजकर तो टीचर अच्छे होते हैं। मेरे जमाने में शायद ऐसा नहीं होगा। इसलिए मुझे टीचरों के आलोचना करने का हक नहीं है। लेकिन कभी कभी मैं देखा था कि टीचर जो तैयरी करके आये हैं। और अगर वो भूल गए तो चाहते नहीं के बच्चे पकड़ लें उनको। उनको बच्चों से छिपाना चाहते हैं। तो वो क्या करते हैं। एक काती दर्व एए खड़ा हो जाओ। क्यों ऐसे बैठा है। क्यों ऐसा कर रहा है। क्यों ढिकना कर रहा है। याने पूरी पांसात मिनिट उसमें लगा देंगे। इतने में अगर विशे याद आ गया तो गाड़ी बापिस आएगी। वरना फिर मारो कोई हस पड़ा उसको पगड़ेंगे। क्यों हस आए तो। अचा आज भी ऐसा ही होता है। नहीं नहीं ऐसा नहीं होता होगा। अब तो टीचर बहुत अच्छे होता है। आपने देखा होगा टीचर भी अभी मोबाइल फोन पर अपना सिलिवस लेके आता है। मोबाइल देख करके पड़ाता है। ऐसा करता है ना। और कभी उंगली धरुदर डब गई। तो वह हाथ से निकल जाता है। वह खोथता रहता है। क्यों अच्छे पूरी तरह टेक्लोलोजी को सीखा नहीं है। जरूरी दो चार चीजे सीख लिए और इधर उंगली अड़ गई। तो फिर वह डिलीट हो जाता है। या खिसक जाता है। हाथ नहीं लगता है। बड़ा परशान हो जाता है। शर्दियों में भी पसे ना सूर जाता है। उसको लगता है कि ये बच्चे और उसके कारण जिसकी अपनी कमियां होती है। उसका एक सोभाव रहता है। दूसरों पर एक्ष्ट्रा रॉब जमाना है। ताकि अपनी कमियां बाहर ना आये। मैं समझता हूँ हमारे शिक्षक मित्रों ने विद्यार्थियों के साथ जितना अपनापन बनाएंगे है। विद्यार्थी आपके ज्ञान की कसोटी करना नहीं चाहता है। ये हमारा ब्रह्म है। टीशर के मन में होता है कि विद्यार्थी आपको कोई सवाल पूसता है तो आपकी एक्जाम ले रहा है। जी नहीं अगर विद्यार्थी सवाल पूसता है तो ये मान के चलिए उसके अंदर जिग्यासा है। आप उसकी जिग्यासा को हमेशा प्रमोट कीजिए। उसकी जिग्यासा ही उसकी जिग्यासा ही उसकी जिन्दगी की बहुत बड़ी अमानत है। किसी भी जिग्यासू को चूप मत कीजिए। उसको टोक मत दीजिए। उसको सुरिए आराम से सुरिए। अगर जवाम नहीं आता है तो आप उसको कहिए कि देख बेटे तुन्हें बहुत अच्छी बाप कही है। और मैं तुम्हें जल्दबाजी में जवाब दूगा तो अन्याय होगा। ऐसा करो हम कल बैठते हैं। तुम मेरी चेंबर में आ जाना हम बाते करेंगे। और मैं भी तुमको समझने की प्रहस करूँगा। ये विचार तुम्हें कहां से आया। और मैं भी कोशिश करूँगा। इन बिट्वीन मैं गर जा करके स्टड़ी करूँगा। जरे गूगल पर जाओंगा इधर उधर जाओंगा पूछ लूँगा। और फिर मैं तयार होकर क्या हूँगा। फिर दूसरे दिन मैं उसको पूछूँगा। अच्छा मैं तुम्हें यह विचार आया कहां से। इतना उत्तम विचार इस उमर में कैसे आया तुम्हें। उसको पुछकार तो फिर कहिए देख सचुछ पैसा नहीं है। रियालिटी यह है। वो तुरंट स्विकार कर देगा। और आज भी स्टूडन्स अपने टीचर की कही हुई बात को बहुत मुल्यवान समगता है। अगर एकाद गलत बात बता दी तो उसकी जिन्दगी में वो रजिस्टर हो जाती है। और इसलिए बात बताने से पहले समय लेना बुरा नहीं है। हमने बात में भी बताएं तो चलता है। दूसरा डिसिप्रीन का सवाल है। क्रास में कभी कभी टीचर को क्या लगता है। अपना रुवाब प्रभाव पैदा करने के लिए जो सबसे दूर्बल स्टूडन्ट होता है। उसको पुछे क्या बताओं। तुम समझे के नहीं समझे। तो अबक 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 करता रहेगा। तू तू में में चारेगा तो फिर वो डाट देंगे। जो बहुत ही अच्छे ब्राइट स्टूडन्ट है। उनको कैसे समझे इसको बढ़िया समझाएगा। तो जो नहीं समझ रहा है वो स्टूडन्ट की भाशा अच्छी तरह समझेगा। उसको समझा जाएगा। और जो अच्छे स्टूरंट है उनको मैं प्रतिष्ठा दे रहा हूं तो अच्छे बनने की कॉंपटिशन शुरू होगी स्वाभावी कृते कॉंपटिशन शुरू होगी। दूसरा जो इस प्रकार ते अनुशासन में नहीं है ध्यान के दित नहीं करता है। कि ट्रांस में भी कुछ रूज और एक्टिविटी करता है। टीचर अगर उसको अलग बुलाने है। अलग बुला करके बात करें। प्यार से बात करें। देख यार कल कितरा बढ़िया भी शेयदा। अब तुम खेल रहे थे। अब चलो आज खेलो मेरे सामने खेलो। तुम्हें भबजा आएगा मैं भी देखूं क्या खेलते थे। अच्छा बताओ तुम यह खेलने का काम बाद में करते हैं। और तुमने ध्यान दिया हो तो फाइदा होता यह नहीं होता। उससे अगर समवाद करते हैं। तो उसको एक अपनापन मैसूस होता। वो कभी इंडिसिप्लिन नहीं करता जी। लेकिन उसके एगो को अपने अगर हट किया। तो फिर दिमाग फट गेगा। कुछ लोग चटूराय भी करते हैं, चटूराय भी कभी कभी कान आती है। जो सबसे सरारती लड़का होता है। उसको मनीटर बना जेते हैं। बनाते हैं नiveness. मोनिटर बन जाता है तो उसको भी लगता है यार मुझे तो ठोड़ा ठीक से वहवार करना पड़ेगा तो वो फिर खुद को अपने आपको ठीक करता है और सब को ठीक रखने के लिए अपने आपको एड़ेस्ट करता है अपनी बुराईयों को कंट्रोल करने कोशिश करता है शिक्षक को प्रिय होने का प्रयास करता है और अल्टीमिल्टी परणामी आता है उसकी जिंदगी बदल जाती है और उसके माध्यम से क्लास्रूम का इंवार्मेंट भी सुधर जाता है तो अनेक तरीके हो सकते हैं लेकिन मैं मानता हूँ कि हमें डंडा लेकर के डिसिप्लीन वाले रास्ते नहीं चुनने चाहिए हमें अपना पन का ही रास्ता चुनना चाहिए अपना रास्ता चुनेंगे तब ही लाब होगा बहुत बहुत धन्यवाद